भोपाल नगर निगम अध्यक्ष सुर्जी सिंग चौहन जी हमारे साथ मौजूद है। सुर्जी जी नगर निगम एक्ट के हम बात करें तो नेता प्रतिपक्ष नाम का कोई पद वहाँ पर दिखाई नहीं रेता है। आप इस पर क्या कहेंगे। नेता प्रतिपक्ष की समवेदानिक व्यवस्ता का मैं अध्यन कर रहा हूं मगर इस प्रकार की कहीं कोई बात नहीं आती है। लेकिन फिर भी आप मौहमद सगीर हमारे बरिष्ट पारशद है। प्रतिपक्ष नाम का अगर कोई पद नहीं है तो क्या संबोधन अब बदल सकता है। संबोधनतो मैं समझता हूँ केज dog i act कहता है के अनुसार एक्ट की मनसा कंण रूप करना चाहिए। एक्ट के अनुसार ऐसा और अई संबोधन में मैं अध्यन कर रहा हूं। जैसे मुहम्मद सगीर जी का लगातार यहां पर जिक्र हो रहा है क्या कुछ ब्रष्टाचारों की कुछ बात भी आपको पता चलिए क्या उसकी कुछ आप जांच करवा रहे हैं निश्चित रूप से मुझे जो जानकारी प्राप्थ हुई है उसमें कहीं न कहीं नेता प्रतिपक्ष जिनको आप कहते हैं वो हमारे बरिष्ट पारशद हैं मुहम्मद सगीर उनके खिलाब कोई ऐसी बाते हैं इसके साथ साथ मैं समझता हूं कि लोकायुक्त के भी कुछ मा अब तो रही हैं लेकिन मैं मानता हूं कि अध्यक्ष होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि इन सब तथ्यों की जाच करूँ है भारती जनता पार्टी के पास वो तमाम तथ्य तमाम फैक्ट्स मौजूद हैं जिससे विपक्ष की धार को भौतरा कर दिया जाएं कैमरेमें क खुलदीब के साथ आशुतोष इंडिया फर्स्ट न्यूज बोपाल इंडिया फर्स्ट को बहुत बहुत स्वकामना है नया चैनल ख़दोटोव की दुनिया में नए आयाम इस्थापट करेगा और समाचारों के साथ साथ जो रचनात्मक काम समाज में होते हैं, उसको भी प्रिकट करने का प्रियास करेगा, मेरी बहुत-बहुत सुफ़कामना है मुझे चैनल का नाम बहुत अच्छा लगा, इंडिया फस्ट मैं भगवान से प्रात्ना करती हूं कि चैनल भी फस्ट रहे और जब आप इंडिया फस्ट की बात कह रहे हो, आपने नाम इंडिया फस्ट रखा है, तो आपके चैनल से वो बात हैं, पूरी दुनिया को पता लगना चाहिए, जिसमें बास्तों में इंडिया फस्ट है, मेरी पूरी पूरी शुपकामना इली जी चाहिए आपका ही इंडिया फर्ष्ट ये जो चैनल है जिस तेजी से आंगे बढ़ रहा है आपको आस्तोष जी को चैनल को इनके सहयोगियों को सब को बहुत शुप कामना मेरी होगी